रेसिपी को लास्ट तक देखें बनाते हुए और अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और कुछ भी जानकारी चाहिए तो कमेंट्स ज़रूर करें। तो देखिए लास्ट तक वीडियो को।
हाय फ्रेंड्स, तो चले आज बनाएंगे इंडिया का एक बहुत ही फेमस रेसिपी Hyderabadi biryani. बहुत ही आसानी से आपको बताएंगे, step by step बताएंगे और ये बहुत ही इजीली बनेगा। तो चले शुरू करते हैं Hyderabadi biryani.
तो दोस्तों यहाँ पे हमने ले लिया एक दालचीनी, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर, काली मिर्च, थोड़ा इलायची और लौंग। आप चाहे तो इसमें शाही जीरा भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे हमने कुछ प्याज ले लिया क्योंकि बिरयानी के लिए बहुत ख़ास है, तो इससे बनाएंगे BIRISTA। तो पूरा प्याज को ऐसे ही आप जिस स्टाइल से काट सकते हैं, चाहे पतला या मोटा, सेम काटिए, नहीं तो फ्राई करने के टाइम अगर पतला मोटा होता तो कोई जल्दी फ्राई हो जाएगा तो कोई जल जाएगा। तो हाथ से ऐसे मसल के थोड़ा अलग कर लीजिए और तेल साइड में रख दीजिए गर्म होने के लिए। ये देखिए तेल गर्म हो चुका है हमारा। तो इसमें काटे हुए प्याज को डाल देंगे और अच्छे से फ्राई करने के लिए। ये आ गया हमारा प्याज, इसको बढ़िया से करना है फ्राई, एकदम क्रंची कुरकुरे होने तक। और हमने जो पहले ही कुछ Khara masala लिया हूँ तो उसको अच्छे से पीस के पाउडर बनाने, पाउडर बना लेंगे। और यहाँ पे देखिए हमारा BIRISTA भी तैयार हो चुका है। तो ऐसे ही दो चार जो सफ़ेद दिख रहा है, नो प्रॉब्लम, ये अपने हीट से पूरा पक जाएगा। तो इस टाइम में आपको BIRISTA को निकाल लेना है। इससे ज़्यादा कुरकुरा करने के चक्कर में नहीं तो पूरा काला पड़ जाएगा और टेस्ट भी कड़वा हो जाएगा। तो बस BIRISTA तैयार हो चुका है। तो दूसरे प्रोसेस की ओर चलते हैं। देखिए कितना अच्छा कलर भी आया है। तो इसको कर देते साइड, ले लेंगे एक बॉल, बॉल में डाल देंगे दो कप दही। तो दही को पहले अच्छे से हम फेंट लेंगे, बहुत अच्छे से फेंट लेना है दोस्तों। तैयार है हमारा दही, फेंट लिया हूँ और इसमें ऐड कर देंगे Chicken. तो यहाँ पे हमने लगभग 700 gr Chicken का यूज़ कर रहा हूँ। तो इसमें डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, डाल देंगे एक चम्मच मिर्ची पाउडर और यहाँ पे डाल देंगे डेढ़ चम्मच हमने जीरा पाउडर, एक चम्मच Garam Masala डाल देंगे। और डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट दो चम्मच। तो दोस्तों ये मैरिनेट बहुत अच्छे से करना है और इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच धनिया पाउडर और इसको एक बार अच्छे से मिला लेना है। नमक आप अपना स्वाद अनुसार डालिए। यहाँ पे हमने लगभग दो चम्मच नमक डाल रहा हूँ और अच्छे से इसको हाथ से मिला लीजिए एक बार। बहुत अच्छे से मिलाना है। हर एक पीस में मसाला अच्छी तरह से जाना चाहिए। तो इसमें हम डाल देंगे जो खड़े मसाला का हम पाउडर बनाया था वो खड़े मसाला इसमें डाल देंगे। मसाला थोड़ा ज़्यादा है तो हम इसे आधा ही डालेंगे और बाकी आप ऐसे रख दीजिए मसाला को, कोई भी चीज़ में आप डाल सकते हैं। इसका खुशबू बहुत अच्छा है और Garam Masala का जैसे बिल्कुल आएगा। इसमें कलर के लिए हमने दो चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च यूज कर रहा हूँ, देगी मिर्च, आप कोई भी बिना तीखा वाला डाल सकते हैं मिर्च। और इसमें डाल देंगे हमने जो प्याज को फ्राई किया था BIRISTA का तेल। ये होता है बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़। ये डालने से Chicken का बाइंडिंग बहुत ही अच्छा आता है और खुशबू भी बहुत बढ़िया आएगा बिरयानी का। इसमें डाल दिया धनिया पत्ता कटा हुआ और डाल देंगे पुदीना के पत्ते। तो इसको भी अच्छे से मिलाएंगे। तो देखिए इसको भी अच्छे से हमने मिला लिया हो और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा ग्रीन चिली। आप काट के डालिए, पीस के डालिए, जैसे भी है, आप जितना तीखा खाते हैं उस हिसाब से डालिए। और इसको हल्का सा मिला के बस ये मैरिनेट को एक घंटे के लिए साइड करके रख देंगे ताकि हर कण में इसका सब कुछ मसाला आ सकता है। यहाँ पे हमने चावल को भिगा के रखा था आधा घंटा करीब।
यहाँ पे ये ज़रूरी नहीं है कि आप बासमती चावल ही यूज़ करें, क्योंकि साउथ में आप जाएंगे तो वहाँ पे हर घर में बिरयानी बनता है, पर छोटे राइस, जिसको जीरा राइस बोलते हैं, जुआ चावल बोलते हैं, छोटे राइस का बनाते हैं। तो देखिए हमारा पानी उबल चुका है, इसमें हमने डाल दिया है थोड़ा एक चम्मच नमक और डाल देंगे कुछ Khara masala, इलायची, दालचीनी, लौंग और शाही जीरा। तो इसको हमने डाल देता हूँ पानी में। इससे जो फ्लेवर पानी में आएगा वो चावल में बहुत अच्छा से मिक्स हो जाता है और खुशबू बहुत बढ़िया आता है। इसलिए यहाँ पे आप कम खुशबू वाला चावल भी यूज़ कर सकते हैं। तो चावल को डाल देते हैं इसमें। चावल को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, फटाफट काम करना है। ये चावल हमें ओनली फिफ्टी परसेंट पकाना है, इसलिए ये पकने में दो से तीन मिनट लगता है। तो उसी टाइम में हम तब तक दूसरा काम कर लेते हैं फटाफट। तो हम एक बॉल ले लेंगे, बड़ा सा बॉल मीन्स आप बोल सकते हैं जिसको, जिसमें चावल बनाएंगे। तो कोई भी बड़ा बर्तन ले लीजिए। तो आप कोशिश कीजिएगा हमेशा थोड़ा सा मोटा बर्तन ले। मोटा बर्तन लेने से नीचे लगने का चांस थोड़ा कम लेता है, कम लगता है। तो इसमें हम क्या करना है, बड़े पतीला में डाल दिया अपना Chicken को, मैरिनेट किया हुआ Chicken. Chicken में हमने एक चीज़ पहले ऐड नहीं किया था, आप चाहे पहले भी कर सकते हैं। तो इसमें थोड़ा खड़ा मसाला भी डाल देते हैं। और इसमें हम पहले जो डाला नहीं था वो है BIRISTA. आप चाहे BIRISTA के साथ भी इसको मैरिनेट करके रख सकते हैं या बाद में भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमने BIRISTA को भी थोड़ा BIRISTA इसमें डाल देंगे। इसका जो फ्लेवर है Chicken के साथ कम्युनिकेशन बहुत अच्छा आता है, बहुत ही उम्दा खुशबू आएगा इससे। तो इसमें BIRISTA को डाल के अच्छे से हमें मिला लेना है एक बार। तो देखिए Chicken मैरिनेट हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो चावल भी हमारा फिफ्टी परसेंट करीब पक चुका है। तो इसमें डाल देंगे थोड़ा चावल का फर्स्ट लेयर। चावल को बहुत ज़्यादा पकाने से क्या होगा दोस्तों, ये Chicken पकते पकते चावल का खिचड़ी बन जाएगा। इसलिए हमेशा कोशिश कीजिए फिफ्टी परसेंट तक ही चावल को पकाए और फर्स्ट लेयर डाल दें। इसके ऊपर डाल देंगे हम थोड़ा खुशबू के लिए इलायची पाउडर। इलायची पाउडर नहीं होने से आप इलायची को कूट के भी थोड़ा डाल सकते हैं। और इसके ऊपर और एक लेयर डालेंगे ये BIRISTA।
BIRISTA के ऊपर हम डाल देंगे थोड़ा धनिया पत्ता और पुदीना, फ्रेश पुदीना के पत्ते। तो इससे बहुत अच्छा फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, क्योंकि बिरयानी जो है फ्लेवर के ऊपर ही है। अगर फ्लेवर अच्छा नहीं होगा तो चाहे जितना भी आप कलर दे दो तो देखने के लिए अच्छा होने से खाने पीने अच्छा नहीं होगा। तो इसमें हमने लिया दूध, इसमें ज़फ़रान डाला हुआ दूध लिया हूँ, जो आधा कप लिया हूँ, इसके ऊपर से थोड़ा डाल देंगे। तो ज़फ़रान क्या करना है, आधा गिलास दूध में, आधा कप दूध में थोड़ा ज़फ़रान डाल के हल्का गर्म दूध में डाल के इसको थोड़ी देर रख दीजिए, तो इसका कलर अच्छा से आ जाता है। इसके बाद हम दूसरा लेयर डाल देंगे सेम, पहले चावल, उसके ऊपर पुदीना धनिया पत्ता और हमारा BIRISTA, इसके ऊपर हम फिर से डाल देंगे केसर वाला दूध। तो अब क्या करना है दोस्तों, इसमें अगर कलर आपको चाहिए तो थोड़ा सा दूध अलग से लीजिए, उसमें आप फूड कलर येलो कलर डालिए, तो उससे बहुत अच्छा अच्छा कलर आता है। हमें कलर खाना नहीं है इसलिए हम नहीं डाला, अगर आपको चाहिए तो आप डाल दीजिए। ओके, तो यहाँ पे हमने चढ़ा दिया हो गैस में। इसको क्या करना है, फर्स्ट हम थोड़ा सा घी डाल रहा हूँ, और तेल आप इसमें ना बिरयानी में थोड़ा तेल ज़्यादा डालते नहीं तो गले में फंसता है, तो वो मज़ा नहीं आता है। आप जिस टाइम Chicken को अच्छे से मैरिनेट करते हो उस टाइम थोड़ा अच्छे से डालिए। और इसमें क्या करना है, लो फ्लेम में एक मिनट पकाइए क्योंकि बर्तन है, और फुल तेज़ चार मिनट में Chicken को पकाइए। तो क्या होता है, Chicken का जो पानी है वो फटाफट छोड़ देता है। उसके बाद ये तावा रखा हो, तावा के ऊपर रख के हमें दस मिनट और ढक के पकाना है। बस बिरयानी तैयार है। तो बिरयानी बनने में आपका टोटल बारह से पंद्रह मिनट लगता है, उससे ज़्यादा नहीं लगेगा। तो ये देखिए बिरयानी हमारा तैयार हो चुका है। तो दोस्तों फिर से बोल रहा हूँ, अगर आपको कलर पसंद है तो दूध में थोड़ा सा येलो कलर डालिए, येलो फ्रूट कलर घोल के डालिए और चावल के ऊपर से एक डाल के फिर ढक्कन बंद करके उसको पकाइए, तो बहुत अच्छा कलर आता है। और हमने यहाँ पे Chicken में बहुत कलर डाला हो, तो नीचे से जैसे उठाएँगे फुल कलर आ जाएगा, इसमें कलर की कोई ज़रूरत नहीं है। ये देखिए कितना अच्छा कलर है नीचे, ये देखिए, और Chicken भी हमारा पूरा पक चुका है। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से आपको दिखा नहीं पाया इसमें क्योंकि कैमरा थोड़ा झुक गया, नो प्रॉब्लम। बहुत ही अच्छा, बहुत ही खुशबू वाला ये हैदराबादी बिरयानी बन के तैयार हो चुका है। ये देखिए, ये वाला, ये Chicken देख लीजिए, बहुत अच्छा से गला है, देखिए बिल्कुल सॉफ्ट। तो इसको अभी नीचे उतार लेते हैं, आप खाने के लिए सर्व कीजिए। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा हैदराबादी बिरयानी तैयार है। बिरयानी।